नमस्ते दोस्तों, welcome to my youtubechannel Saurabh the small traveller. तो आज हम लोग जा रहे हैं Indonesia के सबसे बड़े जू में, जो कि थोड़ा दूर है जकार्ता से। दो तीन घंटे ट्रैवलिंग में आपके लग जाएंगे जाने जाने में। इस जू की खास बात मुझे ये लगी कि यहाँ पे जानवरों को खुला छोड़ा हुआ है। अगर आपके पास अपनी गाड़ी है तो आपको अपनी गाड़ी लेके अंदर जाना पड़ेगा, या फिर आपको वहाँ पे गाड़ी रेंटल मिल जाती है तो आप वहाँ के केज में आप जा सकते हो आराम से। तो हम लोगों ने थोड़ी सी सब्जियाँ ले ली हैं और लंबा ट्रैवल करके जू के अंदर एंट्रेंस मार दिया है। ये इसका एंट्रेंस गेट है। हम लोगों ने फटाफट से टिकट्स लिए, मैप्स लिए और जू के अंदर अपनी गाड़ी घुमा दी। तो बस अब हमें इंतज़ार था कि हमें कोई भी जानवर रोड पे दिख जाए, और हमें सबसे पहले दर्शन हुए गणपति बप्पा के। गणपति बप्पा मोरया। गजराज जी के दर्शन हुए तो हमें लगा अब हमारा दिन बहुत अच्छा जाने वाला है और अब हमें बहुत सारे अच्छे अच्छे जानवर और दिखने वाले हैं। तो हम लोग आगे बढ़े और आगे बढ़ने के बाद हमें एक अनोखा, एक अनोखा ही जानवर दिखा। मुझे इसका नाम भी नहीं पता, लेकिन हमें अच्छा लग रहा था देख के। ये हिरन जैसा लग रहा था, हिरन और सुअर जैसा थोड़ा थोड़ा। ये हिरन की ब्रीड है बट दूसरे टाइप में ब्रीड है। यहाँ पे जो सांड थे वो सांड नॉर्मल सांडों से बहुत हाइट में बहुत बड़े थे, बहुत दूर खड़े थे। यहाँ पे गैंडा था जो पानी के अंदर ही था, बाहर ही नहीं निकल रहा था। हमें लगा था शूट के लिए बाहर निकलेगा, निकलेगा, नहीं निकला। उसके बाद हमें दर्शन हुए ऊँट के। ऊँट बेचारा I think भूखा था और हम चाहते थे उसे खाना खिलाना, लेकिन वो थोड़ा दूर खड़ा था हमसे बाउंड्री के ऊपर। और मैंने कोशिश करी अपनी गाड़ी से ही कुछ गाजर के पीस उसकी तरफ फेंकने के, लेकिन क्या बोलूँ मैं अब, मेरा थ्रो थोड़ा गंदा था। फिर हम लोग आगे गए। एक सेक्शन में काफ़ी सारे जानवर एक साथ हैं। जैसे अभी हमें हिरन मिले, अब हमें इतने सारे हिरन मिले एक साथ, बहुत सारे। यहाँ पे ये सब घूम रहे हैं, ये सब आज़ाद हैं, इनको किसी केज में नहीं रखा हुआ है। ये रोड पे आ सकते हैं, ये अपने जहाँ पे इनको रखा गया है वहाँ पे जा सकते हैं। यहाँ पर सिर्फ कुछ जानवरों को जो ज़्यादा वाइल्ड हैं उनको कैद करके रखा हुआ है। कैद भी तो इसलिए किया हुआ है क्योंकि जैसे ब्लैक पैंथर मैंने देखा वो बहुत छोटे केज में पैक था और वो बहुत ऊंचाई पे उन्होंने रखा हुआ था, एक ब्रिज बना रखा था और वहाँ पे उसे रखा हुआ था। उसको देख के बुरा भी लग रहा था, लेकिन क्योंकि वो कभी-कभी बहुत ज़्यादा वाइल्ड हो जाते हैं, वो इन सभी जानवरों को वो एक साथ खा सकते हैं, you know, तो इस वजह से शायद उनको अलग से ही बांध के उन्होंने रखा हुआ था। मुझे सबसे ज़्यादा खुशी इस जेबरा को देख के हुई। मैंने जेबरा अपनी लाइफ में पहली बार देखा। जेबरा मैंने सिर्फ पढ़ा था अपनी बुक में जब मैं छोटा था, और जब मैं उसको देखा अपने सामने तो मुझे बड़ी खुशी हुई उसे देख करके, और मैंने उसको खाना भी अच्छे से खिलाया। ये शायद गाय थी, शीशा क्या खोला मैंने, ये सीधा अंदर घुसने की कोशिश कर रही थी। भाई साहब जगह नहीं है भाई, कहाँ कहाँ घुसना है आपको, हमें जाने दो भैया, हमें जाने दो, हमें आगे जाना है, सॉरी बाय।
उसके बाद हमें दो हंसों का जोड़ा मिला, जिसको कहते हैं जिराफ। हमें बोला गया था कि ये रास्ते में मिलेंगे तो इन्हें खाना खिलाना, और भाई वो तो अंदर ही थे, वो तो रोड पे आए नहीं। रोड पे तो अलग ही अलग टाइप के जानवर आ रखे थे जिनका हमें नाम भी नहीं पता। उसके बाद एंट्री होती है हमारी बाघ, चीता, पैंथर, जगुआर, इन सब जानवरों के इलाके में। पर इन सब में एक सिमिलैरिटी ये थी कि सब के सब सुस्त हो रखे थे। या तो इनको जंगल अधिकारियों द्वारा, जो भी वहाँ पे गार्ड्स थे उनके द्वारा ही उनको सुस्त किया हुआ था, क्योंकि सिक्योरिटी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जहाँ पे लोग घूमने आ रहे हैं, लोगों की सिक्योरिटी, और जो जानवर वहाँ रह रहे हैं, घूम रहे हैं रोडों पे, उनकी सिक्योरिटी, गार्ड्स की खुद की सिक्योरिटी, मे बी इस वजह से वो जानवरों को उन्होंने सुस्त किया हुआ था। क्योंकि नॉर्मली शेर ऐसे सुस्त रहते नहीं हैं, शेर हो या बाघ हो या कोई भी हो, सब घूमते फिरते रहते हैं। यहाँ पे बच्चों के खेलने से लेके हंटेड हाउस, पांडा हाउस, ये इतना बड़ा जू था, इतना बड़ा कि हम लोग पूरी जगह घूम भी नहीं पाए क्योंकि टाइम थोड़ा कम था। हम लोग सुबह आठ बजे निकल गए थे और शाम को पाँच छः बजे घर पहुँचे हैं। हमने जंगल ऊपर ट्रॉली से भी देखा, हमें लगा जब अब नीचे से नहीं देख पा रहे हैं तो ऊपर से ही देख लेते हैं, लेकिन उसके बाद भी जंगल कवर नहीं हो पाया और बहुत सी चीज़ें रह गई हैं। और मैं आशा करता हूँ कि मैं दोबारा वहाँ ज़रूर जाऊँगा। आप लोग जब भी यहाँ आओ प्लीज़ वेदर चेक करके ही आना और वीक डेज़ पर ही आना। Thank you so much for watching my video. Bye bye.